हेलो दोस्तो मेरे वायो कैसे है आप सब दोस्त उमीद करता हूँ सब दोस्त बढ़ियाओंगे और अगर कोई दुख तकलीफ में है तो क्रिपया करके मुझे अपना दुख तकलीफ मत बताना क्योंकि मैं खुद तकलीफों से गिरा हुआ हूँ ठीक है अब पाट अफ जोग तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं तो फर्स्ट कुशिन क्या रहेगा आज का हमारा फर्स्ट कुशिन है चरक से रिलेटेड है चरक जिसको की फादर कहा जाता है इंडियन मेडिसिन का ठीक है आप सभी दोस्त रेडी है ना अवाज बगरा जो बकलीर आ रही है कोई प् फादराफ इंडियन मेडिसिन कहा जाता है ठीक है वो किसके को टाइम पिरेड के दोरान जो है वो थे ठीक है लिविंग डियूरिंग दी रेंग आफ वो किसके टाइम पिरेड के दोरान पे थे तो मेरे भाई वो आंसर बिल्कुल क्या रहेगा सही कनिशका जो है बिल्कुल से बिलॉंग करते थे किस से बिलॉंग करते थे उशान से बिलॉंग करते थे इनके फादर कौन थे इनके फादर थे बीमा खड़ फिसिस क्या थे बीमा खड़ फिसिस और इसके सिवा इन्हें सेकंड अशोका भी कहा जाता था ठीक है सेकंड अशोका भी जो है इन्हें कहा जा सकते हैं किया हुआ था और सबसे में बात बनती है कोईशन पूछे जाते हैं किस टाइप के कि यो व्यक्ति इनके कोट में थे ठेक है इन कोट आफ कनिशकर लिख लीजिए क्योंकि इससे उपर जो है वो कोईशन आएंगे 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 आपको फिर से बता रहा हूं जो और अश्वगोशा ये दोनों जो है वो याद रखिएगा फोर्थ नंबर पे है नागा अर्जुन ठेक है बासो मित्रो और अश्वगोश क्यों याद रखने है क्योंकि ये चेर्मैन थे किस टाइम पे जब कनिशका ने बुद्धिस्ट की फोर्थ काउंसिल करवाई थी ठ एजया गिलियर चलि नेक्स्ट कोशनी पर चलते हैं बात की गह एगे नेक्स्ट कोशन में घोत्मी पुत्र सत्करनी जो है वो ग्रेटेस्ट किंग रहे हैं किस डाइनेस्ट के सात वाहनाज के तो पूछा गया है कि उसके बाद immediate successor जो है वो उसके बाद कौन था गोत्मी पुत्रा पुलमई जो है बिल्कुल मेरे वाई इसमें सही आंसर रहेगा बिशिष्ट पुत्रा पुलमई बात करते हैं सतकर्नी की सतकर्नी की बात करते हैं गोत्मी पुत्र सतकर्नी की तो ये मैंचन है कहां पे mentioned in पुरानास ठीक है पुरान्स में जो है इनको mention किया गया है पुरान में mention का मतलब इनके बारे में उसमें लिखा गया है इनका जीकर किया गया है और इस time period की सबसे famous बात थी coins जो है coins बहुत famous हो रहे थे इस time period पे clear है सबसे पहले gold coin जो है वो किसने issue किया था ये एक question बनता है अगर जिस बाय को मालूम है answer दीजेगा जल्दी से otherwise आगे हम इसको cover करेंगे next question है सातवानास minted their coins of how many metals सातवानास जो है वो coins को कितने metals के साथ mint करते थे cruntly की बात की जाए तो अभी 3 metals 3 metals use होते है अभी coins बनाने में ठीक है तो उस time पे जो है कितने metals यूज होते थे तो लिखिए सबसे पहले number का metal जो है वो कौन सा है ठीक है तो सबसे पहले number का metal आजाएगा lead आजाएगा फिर दूसरे number का आजाएगा protein आजाएगा तीसरे number का metal आजाएगा silver आ जाएगा जिन जिन भाईयों को answer मालूम है साथ साथ में comment box में answer देते जाएगा और next जो है वो copper आ जाएगा तो total मेरे भाई कितने metals जो है वो use करते थे तो total 4 जो है option number C वाले भाई बिल्कुल सही answer रहेगा तो total 4 metals जो है वो इनके द्वारा use किये जाते थे next question है the famous source of गुपता empire the प्रग्या प्रशिष्टी is known as प्रग्या प्रशिष्टी जो है इसको और किस नाम से जाना जाता था ठीक है प्रग्या प्रशिष्टी को और किस नाम से जाना जाता था तो मेरे भाई इसे जाना जाता था अलाहाबाद पिलर के नाम से किस नाम से जाना जाता था अलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन के नाम से जाना जाता था अगर बात कर ली जाए कि किस के द्वारा था ये लिखा हुआ तो वाई हरी सेन हरी सेन के द्वारा हरी सेन के ओपर question क्या बनता है कि हरी सेन किसका court poet था हरी सेन जो है वो court poet किसका था तो ये court poet था मेरे भाई समुंद्र गुपता का किसका था समुंद्र गुपता का court poet था तो समुंद्र गुपता को क्या कहा जाता है नपोलियन आफ इंडिया तो इसे कहा जाता है समुंदर गुप्त का समुंदर गुप्त को कहा जाता है नपोलियन आफ इंडिया गर के कहा जाता है ठीक है ये तो हो गई बात हरी सेन की हरी सेन के जिवा एक आपको मैंने पीछे और पोईट करवाया था वो था वानवट्टा क्या था मेरे वाईयो बानवट्टा तो वानवट्टा हर्षवर्दना हर्षवर्दन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा ठीक है आफ्टर दी बिक्टरी ओपर साकास, जब साकास जो थे, साकास के ओपर जीत जो है, वो हासिल कर ली गई, ठेक है, दो टाइटल जो है, वो गुप्ता टाइम पिरेड में फेमस हैं, जिनके पर कुशन बनते हैं, एक तो आजाएगा विक्रम अधित्या का, और दूसरा आजाएगा महाराजा अधीराजा का, ठेक है, तो यहाँ पर बात की गई है, बिक्रम अधित्या की, clear, बिक्रम अधित्या पर आजाएगा जो टाइटल है, मेरे वाईएगा तो चंदर गुप्ता टू आणसर नमबर डी जो दे रहे हैं, डी ऑप्षण का दे रहे हैं, बिल्कुल से यह अंसर है ठीक है, तो चंदर गुप्ता टू को कौँन सा मिला था, मेरे वाईओ, बिक्रम अधित्या का ते कहा है? महराजा अधीराज का title मिला था और चंद्रगुप्तवन ने और क्या किया था? इशू किते गॉल्ड कोईन मेरे वाइयो कौन से कोईन गोल्ड किये थे issue? गोल्ड कोईन बात कर लिएगे अगर की गुपता पेरेड में, गुपता dynasty में जो है वो किसने गोल्ड को इन इशू किये थे तो चंदरगुप्त बन ने किये थे कौन सा टाइटल था चंदरगुप्त बन के पास तो चंदरगुप्त बन के पास था महराजा अधीराजा का चंदरगुप्त टू का टाइटल बता चुका हूँ चंदरगुप्त का बेटा था इसका संथा कुन समुंदरगुप्त जिसको की नैपोलियन आफ इंडियन इंडिया कहा जाता जो मैं आपको पीशे डिसकस कर चुका हूँ किसी कोशन में मेरे किसी भाई को कोई टाइप का अगर कोई डौट रह जाए ना तो बता दीजेगा चलिए नेक्स्ट कुशन देखते हैं इसी के साथ मेरे भाई यह नेक्स्ट कुशन है चंदरगुप्त वास्दी फर्स्ट रूलर आफ गुप्ता डाइनस्टी टू अडॉप्ट हाँ देखें नोंने क्या बोला है सिंपल सा पूच लिया है कि चंदरगुप्त है जो है वो पहला रूलर था जिसने कौन सा डाइटल जो है वो अडॉप्ट किया था पीछे अभी हमने पढ़ा सिंपल अगर चंदरगुप्त होगा ना तो उसको चंदरगुप्त 1 समझेगा ठीक है अगर चंदरगुप्त वन टू दिया हुआ दूसरे होगे तो फिर चंदरगुप्त वन टू करके दिया होगा तो चंदरगुप्त की बात कर रहे हैं तो महराजा अधीराजा जो है बिल्कुल इसमें हमारा सही अंसर रहेगा मेरे वाई Next question है Who among the following is known as the father of plastic surgery in ancient India history Plastic surgery के जनक, plastic surgery के father जो है वो प्राचिन भारतिये में किसे कहा जाता था प्राचिन भारत में जा आप कह सकते हैं प्राचिन भारत इतिहास में जो है वो किसे कहा जाता था चलिए तो सभी options को देखेंगे क्योंकि सभी important है बात करते हैं कोटिल्या से तो कोटिल्या का क्या है important तो कोटिल्या ने लिखी है अर्थ शास्त्रा अर्थ शास्त्रा जो है वो कोटिल्या ने लिखी है कोटिल्या के बारे में मैंने कल आपको एक और बात पता ही थी कोटिल्या का जो हो पंगा हो गया था किसके साथ हो गया था धनानंद के साथ ठीक है नंद डाइनेस्टी का था धनानंद धनानंद ने कर दी कोटिल्या की बेज़िती थोड़ी सी और लोगों को लगने लगा लूटने ठीक है तो कोटिल्या के साथ हो गये फिर दो दो हाथ उसके तो कोटिल्या ने चंदरगुप् अजात शत्रू जो आपको लिखवा रहा हूँ ना बस mostly यही पूचा जाएगा बिम्बी सार से और कुछ नहीं पूचा जाएगा अगर बिम्बी सार पूचा गया तो यही पूचेंगे कि बिम्बी सार का successor कोन है अजात शत्रू किसका फादर है अजात शत्रू successor क्या होता है कि अब मान लो कि मैं हूँ ठीक है मैं गद्दी पे बैठा हूँ अब मेरे वाद जो बंदा आएगा ना वो होगा मेरा successor ठीक है तो वो होता है successor एक और नाम बिम्बी सार बिंदू सार जो है यह मिलते जुलते नाम है एक है बिम्बी सार और एक है बिंदू सार बहुत सारे बच्चेस में confused होते है याद रखेगा बिम्बी सार जो है वो अजात शत्रू का पिता है और बिंदू सार जो है यह अशोका का है किसका है अशोका का पिता है बिंदू सार ठीक है और बिंदु सार का पिता को न है चंदरगुपत चंदरगुपत जो है चंदरगुपत मोरिया ये बिंदु सार का पिता है नेक्स्ट बात करते हैं कलहान की कलहान का भी most important बन जाता है अगर तो आप specially G&K से हैं जम्मो कश्मीर से हैं फिर तो ये आपके लिए most important बन जाएगा क्योंकि इसने जम्मो कश्मीर के जितने rulers हैं उनके बारे में सब लिखा हुआ है ये किसका author है तो ये है author of राज तरंगिनी राज तरंगिनी का जो author है वो कोन है कलहान रहेगा ठीक है इसमें जम्मो एंड कश्मीर के all rulers जो है history जो है वो इसमें mention की हुई है clear तो last में बचते हैं हमारे शुशुत्रा तो ये जो है हमारा बिल्कुल सही answer रहेगा जिने क्या कहा जाता है father of Indian plastic surgery जो की ancient time में थे तो क्या answer रहेगा इसमें हमारा answer रहेगा option number A देखते हैं next question तो next question है how many rulers rulers होगा यहाँ पे rules नहीं आएगा ठीक है यहाँ पे आएगा rulers rulers मतलब शाशक ठीक है दक्षनी पथा के कितने जो rulers थे जिसको समुंदर गुफ्त ने defeat किया था समुंदर गुफ्त नहीं इतना वो था न कि पटक पटक के मारता था ठीक है यह बहुत मारता था भाई खतरनाग तरीके वाली जो होते है UFC होते है यह बैसे मारता था उनको पकड़ करे ठीक है तो समुंदर गुफ्त ने question बनता कि कितने rulers जो है वो दक्षिन पंथा में हराय थे तो total 12 बन्दे 12 rulers वो को इतना पटक पटक के मारा था ना इसने 12 के 12 बन्दे हराय थे फिर उसके बाद में इसने क्या किया कि उनको जो है वो उनका शाशन जो है राज्य जो आप कह सकते है वो दे दिया बोलता allow to rule again चीक है कि आप फिर से जो है वो राज कर सकते हो फिर से अपना काम देंदा चलाओ मेरे नाम पे आजयशी करो clear तो 12 जो है वो याद रखना है दक्षिन पंथा में कितने हराय थे समुंदर गुप्त ने तो 12 मेंबर्स जो है या 12 किंग्स जो है वो हराय थे next question देखते है who among the following गुप्ता रूलर hailed as Indian Napoleon बस इतना ही याद रखो कि Indian Napoleon की बात कर ली है तो कौन सा गुप्ता रूलर है जिसे Indian Napoleon कहा जाता था due to उसकी military achievements की तरौन ठीक है क्योंकि military achievement बहुत स्टगड़ी थी तो कौन सा अभी अभी किसने मारा पीछे पटक पटक के इनको सभी को याद करो जल्दी से तो पटक पटक के मारा है सभी को समुंदर गुप्त ने ठीक है समुंदर गुप्त जो है इसे कहा जाता है Napoleon of India clear चलिए next question देखते है next question है which one of the following text is treatise on astronomical system कौन सा इनमे से text है जो इंडियन treatise करता है astronomic base पे ठीक है तो इंडियन की बात कर ली जाए तो सबसे पहले नाम आएगा पंच सिधान्ति का कौन सा आएगा मेरे बाईयो पंच सिधान्ति का नाम आएगा और इसके सिभा एक और important है जो पूछा जाता है बो है सूर्या सिधान्ता कौन सा है मेरे बाई सूर्या सिधान्ता जो है ये बिल्कुल सही रहेगा एक और जो की important है और ये लिखा किसके दवारा गया है तो ये लिखा गया है आर्या वटा के दवारा किसके दवारा लिखा गया है मेरे बाई तो ये लिखा गया है आर्या वटा के दवारा लिखा गया है चलिए अगला question देखते हैं अगले question में क्या कहा है एक तो थी वही कोटिल्या की बुक अर्थिशास्त्रा जिसको हम पढ़ चुके हैं और हम यह बूलेंगे नहीं इसके सिवा मैगदनीज की भी एक थी इंडिगा वो भी याद रखिएगा वो भी इंपोर्टेंट है तो उन्हेंने बोला है कि कोटिल्या की बुक के समान एक और बुक थी गुपता पिरेड में ठीक है उसका नाम जो है वो क्या था तो उसका नाम था कमंदकस निती सारा ठीक है कमंदकस निती सारा जो है इस बुक को माना जाता था कि ये भाई अर्थिशास्त्र के बराबर की ब तो याद रखिएगा कमंदकस नितिसारा ज़ा फिर कमांड़क कमांडकस लिख लिख लिजिए जिस तरह से आप रनाउन कर सकते हैं बस नितिसारा यो है वो याद रख लिजिए क्यूंकि mostly जो है वो नितिसारा लिखा हुआ आपको मिलेगा मैंने ये फुल नेम इसलिए लिखा है क्योंकि अगर इनके फुल नेम आ जाए तो आप कन्फ्यूज ना हो जाए ठीक है निती सारा याद कर लेजिए बात बन जाएगी next question है gold coin issue why gupta king were known as gupta kings जो है अब आपको इतना तो पता ना कि कौन से gupta king है जिसने gold coin issue किये थे ये बता चुका हूँ अब यहाँ पे इन्होंने ये पूछा है मेरे भाई कि उन coins को क्या कहते थे sonars कहते थे dinar 15 या sonar 15 तो उन्हें कहा जाता था dinaras ठीक है और किसने issue किये थे चंदर गुप्त बन ने जो है वो issue किये थे तो क्या कहा जाता था dinaras option number b मेरे भाई बिलकुल सही रहेगा question पूछा what is the name of mcdonese book mcdonese की book का क्या नाम था तो indy का जो है mcdonese की book का नाम था अर्थशास्तर जो है ये किसकी book थी जल्दी से जल्दी से बताइए अर्थशास्तर किसकी book थी comment कर रही comment करिए बहुत बार बता चुका हूँ अभी पीछे तीन चार question कर चुका हूँ इसके उपर अर्थशास्तर के उपर जल्दी से अर्थशास्तर बता दीजिए किस-किस बच्चे को याद है कि अर्थशास्तर जो है वो किसकी है चलिए तब तक हम next question पर बढ़ते हैं इसका अंसर दीजिए सभी दोस्त जिन जिनको मालूम है जिनको नहीं मालूम भो मत दीजिए कोई बात नहीं तो next question देखते है which of the following dynasties of South India issue their document first in prakrit and later in Sanskrit simple सी बाशा में question पूछा गया है कि South India दक्षिन भारत की कौन सी dynasties है जिनोंने अपने document जहां अपनी कुछ भी कहलो अपने बारे में जो भी लखवाते लग वो उते थे वो जो है वो पहले प्राकृत में लिखे उसके बाद जो है उन्होंने इशू किसमें किये संस्कृत में प्राकृत से फिर संस्कृत में ट्रांस्फर करवा दिये तो वो कौन थे तो वो थे टूंडाई मंडलम पल्वाजाफ टूंडाई मंडलम तो option number C के साथ कौन-कौन जारा मेरे बाई बिलकुल सही जिसी वाले बच्चे बिलकुल सही आमसर रहेगा आप सभी का दिपल्वाजाफ टूंडाई मंडलम जो है इन्होंने प्राकृत से संस्कृत में जो है वो किये थे कलियर है चलिए इसके जिवना एक और question बनता है कि oldest dynasty in South India लिख लीजिए oldest dynasty in South India तो कौन सी थी oldest dynasty तो मोर्या मेरे वाई याद रखिएगा मोर्या dynasty ठीक है मोर्या dynasty जो है यह oldest dynasty है South India की चलिए बढ़ते हैं अपने next question की ओर who among the following was the head of नालंदा monastery नालंदा monastery का आप सभी ने सुना है ठीक है नालंदा university कह लीजिए monastery वर्ड जो है यह mainly use होता है बुद्धिजम के लिए ठीक है तो अब नालंदा university कर लीजिए monastery पकड़ लीजिए कोई issue ने है ठीक है नालंदा जो है यह main word है बोला गया है कि उस time पे monastery का head को था जब हूंत सेंग जो है वो visit किया था ठीक है तो सबसे पहले हम इसका answer लिखेंगे इसका answer लिखेंगे ठीक है बात करते हैं किस time period में गया था तो यह गया था 367 में ठीक है 367 में गया था उस time पे period किसका था हर्षा उस time rule पे था ठीक है हर्षा का time period था 606 to 647 का हर्षा का time period है इसकी एक book है मेरे बाईयो book है कौन सी book है c u key c u key करके किसकी book है उसके सिवा इसने degree ली है नालंदा university से degree ली है नालंदा university से इसने degree ली है ठीक है यह 3-4 वारतें जो है इसकी opposite एक और रूलर के गया था वो आगे हम question में cover कर लेंगे इसके सिवा एक और question बनता है नालंदा university के उपर की demolished के उपर demolished उपर ठीक है कि मतलब इसको तहस नहस किसने किया था इसको विरवाद किसने किया था तो बक्तियार खिल जी क्या answer रहेगा बक्तियार खिल जी याद रखिए वक्तियार खिलजी तो वक्तियार खिलजी जो है वाई इसने demolish किया था इसने monks जो थे वहाँ पे बहुत सारे monks को भी मारा था और library जो है वहाँ की वो भी जिला दी थी जाता है 90 days तक जो है वो library जो है वो जलती रही थी ठीक है यह कहना है चलिए बढ़ते हैं next question की तरफ मेरे भाई हो who among the pushbhuti ruler assume the title of parambatrak maharaja adiraja pushbhuti ruler का कौन सा वह ruler था जिसने title लिया था परambatrak का ठीक है भी मेरे भाई बिल्कुल सही रहेगा यह कहां का राजा था यह king था king of thaneswar कहां का था thaneswar का राजा था thaneswar से हमें याद आ जाना चाहिए कि thaneswar जो है यह पहले capital हुआ करती थी किसकी हर्षा की फिर हर्षा ने thaneswar से shift की थी कन्नोज में ठीक है हर्षा ने shift की थी थानेशwar से कन्नोज में किसने की थी shift इसके ओपर question बनता भाई तब ही करवा रहा हूँ मैं आपको starting में ही जब मैंने series start की थी ना मैंने आपको एक चीज़ बोली थी कि screen पे आपको वही चीज़े लिखवाऊंगा वही questions करवाऊंगा जिनके ओपर questions बनते हैं जहां जो PYQ based रहेंगे ठीक है ऐसे कुछ भी नहीं करवाऊंगा अगर यह history पढ़ने जाओ तो push-boot ती rulers काई पढ़ूंगा तो पढ़ाने लगोंगा ना पहले उनके बताऊंगा founder कौन था कितने rulers थे किसने क्या क्या achievement किये वो सब मतलब एक type का ऐसे कहलो कि time जो है वो based जाएगा क्योंकि इतना detail में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है PYQ based पढ़ते जाएंगे तो almost जो है हमारा सब cover हो जाएगा तो मेरे व आप सभी से request है कि notes बगरा जो है वो बनाते जाएगा साथ साथ में सभी दोस्त ठीक है clear चलिए next question पर बढ़ते है next question है who among the following dynasties had not participated in tripetile struggle tripetile struggle ये भी important question है इसको ज़्यादा तर वो पता किस तरह से mention क्या होता है इसको लिखा होता है tripetile struggle को क्या लिखते है यार कनोज ट्राइंगल वार करके जादातर mention क्या होता है तो tripetile struggle ये भी वर्ड याद रख लीजेगा तो इसमें किस किस ने participate किया था पालास थे प्रतिहारास थे और राष्ट कुटास थे ठीक है ये तीनों का जो है वहाँ पे पंगा हो गया था युद हो गया था लड़ाई हो गयी ठीक है ये तीनों हो गये थे उत्सुक एक दूसरे को मारने के लिए पीटने के लिए तो अब इन्होंने simple सा question में यही पूछा कि इन में से जो है वो कौन था जिसने participate नहीं किया था तो चालुक्यास जो है इन्होंने नहीं किया था तो इसी के साथ option number D हमारा जो है रूलर नहीं पूछा है clear चलिए जल्दी से बता दीजिए कौन था बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया देली सल्तनत के ओपर भी तो question आता है देली सल्तनत के founder तो बात करते हैं question के according कि last हिंदू रूलर कौन था मेरे भाईयो तो last हिंदू रूलर था हेम चंद्रा हेम चंद कुत्व दिन आईवक कुत्व दिन आईवक जो है ये founder था देली सल्तनत का इसने एक और चीज जो है उसके पर question पूछा जाता है कि कुत्व मिनार जो है वो किसने बनाया था तो कुत्व मिनार जो है वो कुत्व दिन आईवक ने बनाया था कुत्व दिन आईवक ने करवाया की नहीं करवाया ठीक है कनोज थी कनोज थी कैपिटल सिटी कनोज से पहले क्या थी बताया आपको थानेश वर्स शिफ्ट की कनोज में इसके साथ एक और चीज याद रखिए इंडिया की आपको पता है कैपिटल शिफ्ट हुई है ठीक है 12th of December 1911 12 December 1911 में जो है वो इ उसने शिफ्ट की थी कहां से कहां कैलकटा टू देली तो तब से लेके अब तक जो है वो कैपिटल देली ही है क्लियर चलिए नेक्स्ट कुशन दिखते हैं सिखजाद विच आफ दी फॉल्विंग वाज नौन एज एन और्गनाज़ेशन आफ मर्चैंट इन इंस्क्रिप् वर्षन नंबर यह जो है बिल्कुल सब्स रहेगा जो कुश कुशंट एकस्प्लीन करने लाइक रहेंगे जा जिनके बेस्ट पर और बहर बिर बनते हैं उनको जो 세ट में और इनके सबाइब बैसिक बैसिक हैं कि मानख बढ़ते हुए चलेंगे ठीक है कुशान का रूलर था ना कनिश का बताया के नहीं बताया बोलो ठीक है उसके बाद समुंदर गुप्त ये गुपता रूलर था हर्षा जो है हर्षा को पुष्य बूति हर्षा को क्या लेखेंगे हम पुष्य बूति या फिर बर्दना डाइनेस्टी ठीक है इन दोनों में से कोई भी होगा तो हर्षा उससे बिलॉग करता है तो पुलकेसिं बजचता है पुलकेसिं टू जो है इसमें मारा बलकुल सही answer हो जाएगा कोन हो जाएगा पुलकेसिं टू चालू क्या में कोन टे पुलकेसिं भन किर्ती विर्मन ये सबी नाम आप सबी ने जुने होंगे ठीक है तो ये सब जो है ये चालू क्या रूलर्स थे मेरे भाइयो clear next question देखते हैं और आज की class का last question है और ancient history इसी के साथ जो है हमारी खतम हो जाएगी ठीक है last question और ancient history complete हो जाएगे ठीक है फिर इसके बाद जो है वो next subject की हम start करेंगे during the ring of which of the following पल्वाज हीूंत सैंग visited the पल्वा capital कांची बोला गया है पल्वाज के time period पे जो हीूंत सैंग है वो कांची capital में आया था उस time पे ruler जो है वो कौन था बस इतना सा पूचा गया इसके साथ ही अभी आपको PDF जो है वो मैं ग्रूप बगरा में दे दूँगा टेका WhatsApp ग्रूप में तो नहीं तो आप सभी को separately send कर दूँगा PDF ओर बताओ इससे ज़्यादा और क्या चाहिए सभी के नंबर पे personally जो है वो मैं PDF ये वाली बेज दूँगा चलिए तो बात की गई है पल्वास की चलिए तो यूंत सैंग जो है विजटेड पल्वा कैपिटल कांची तो उस टाइम पे जब कांची में विजट किया उस टाइम पे रूलर कौन था तो नर सिमहन वन जो है वो उस टाइम पे रूलर था आपको लिखवाना लिख लो भी ठीक है हर्शा के रिलेटर है ये ठीक है हर्शा के रिटन्स ठीक है उसके द्वारा लिखी गई चीज़ें है ये सबसे पहले आ जाएगी रतनावली भै ये most important चीज़ है और ये almost पूछी जाती है ठीक है प्रिये दर्शी का हर्शा जो है एक बहुत तगड़े लेवल का पोईट था एक नागा नंदा ठीक है नागा नंदा ये याद रख लिज़ेगा रतनावली प्रिये दर्शी का नागा नंदा ये हर्शा के द्वारा लिखे गई है और किसी भाई को कोई डूट बगारा रह जाए तो बताईएगा जुरूर बाकी आप सभी का बहुत बहुत शुकरिया आप सभी का कमेंट्स आप सभी के देख पा रहा हूँ जो जो भाई अभी तक जुड़े हुए हमारे साथ बहुत बहुत शुक्र है आप सभी का जुणने के लिए विश्वास बनाए रखने के लिए यही अटूट विश्वास जो है अपना हमारे साथ बनाए रखेगा exam आते आते आपको यही विश्वास जो है वो result भी देखर जाएगा बस इसके सिबह आपको इसके बदले आपको एक चीज़ करनी है वो है मेरे भाई यो revision करनी पड़ेगी ठीक है अगर आप daily classes लगाएंगे daily देखेंगे videos एक एक बार देखके चले जाएंगे notes नहीं बनाएंगे उनको revise नहीं करेंगे तो बात नहीं बनेगे मेरे भाई पढ़ि point चीज़े करवा रहा हूं इसके बाद जब हम practice set करेंगे तो जो कुछ questions इनमें से भच गए होंगे जो आप नहीं देखे होंगे तो वो फिर हम practice set में cover कर लेंगे clear है और बाकी कोई doubt query हो तो comment box में बता दीजेगा तो जहां फिर description में link दी हुए है बहां बता दीजेगा कोई questions के साथ तब तक के लिए दीजे इजाज़त जय हिंद जय भारत